हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope आप खुश हैं, स्वस्थ हैं और मस्त हैं। और मैं sarla intuitive tarot reader में फिर एक रीडिंग लेके आई हूँ और इस रीडिंग का थीम है यूनिवर्स अर्जेंट मैसेज। आपकी करंट सिचुएशन के लिए क्या वो गाइडलाइंस देना चाहते हैं यूनिवर्स, ओके। और ये टाइमलेस रीडिंग है और जनरल रीडिंग है और collective reading है, ठीक है। तो हो सकता है पूरी रीडिंग आपसे रेजोनेट हो जाए, हो सकता है कुछ कुछ मैसेज आपसे रेजोनेट हो। जो होते हैं उन्हें रख लो, जो नहीं होते हैं वो किसी और के लिए छोड़ दो, ठीक है। और thank you, thank you so much video को लाइक करने के लिए, comments करने के लिए और सब्सक्राइब करने के लिए। और जिसे भी पर्सनल रीडिंग चाहिए, मैंने अपना WhatsApp number description box में मेंशन कर रखा है, वहाँ से आप देख सकते हो, ओके। और बहुत बहुत thank you बोलना चाहती हूँ मैं अपनी स्पिरिचुअल टीम को, यूनिवर्स को, एंजल्स को, अपने पूर्वजों को। ग्रेटिट्यूड पे करना सभी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो ग्रेटिट्यूड सबसे पहले, सबसे पहले हमें जैसे कहते हैं ना, उसका शुक्र अदा करना, शुक्राना करना, ठीक है। प्रेयर करने से पहले मैं यहाँ पर ये मैसेज, अ, मुझे मिल रहा है देने के लिए कि प्रेयर करने से पहले जो भी यूनिवर्स आपकी तरफ भेज रहा है उसका मतलब उसका धन्यवाद आप दो, ठीक है। ग्रेटिट्यूड पे ज़रूर करो उसका। जो भी एक कुछ भी छोटी सी भी खुशी आपकी तरफ आ रही है तो उससे भी मतलब वो कहते हैं ना कि जब हम उस खुशी को फील करेंगे, उसको महसूस करेंगे, वो खुशी आपको ऐसी ऐसा लगेगा है तो छोटी सी, लेकिन कितनी कितनी पॉजिटिविटी दे रही है आपको, अंदर तक कितना हील कर रही है वो। बिलीव, विश्वास करो उन सब चीज़ों पे, ठीक है। तो मैं चलती हूँ रीडिंग की तरफ कि यूनिवर्स अभी आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं, क्या मतलब करंट आपकी जो करंट सिचुएशन अभी चल रही है, ठीक है, उसके लिए क्या गाइडलाइंस है यूनिवर्स की तरफ से, ठीक है। तो मैं यहाँ पर रीडिंग स्टार्ट करती हूँ, आप भी बिल्कुल पॉजिटिव रहें, ठीक है। तो चलते हैं रीडिंग की तरफ। यूनिवर्स क्या अर्जेंट मैसेज है मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए? किसी को यहाँ पर जैसे है ना, आ, ऐसा, आ, मुझे किसी के लिए मैसेज है कि आपको थोड़ा सा अपना कुछ एक स्पेस क्रिएट करना चाहिए, ठीक है। थोड़ा सा सबसे हटो आप, थोड़ा सा साइड करो आप अपने आप को, और थोड़ा सा कुछ जैसे कुछ भी आपको परमात्मा बताना चाहते हैं या ईश्वर, यूनिवर्स, एंजल्स, तो मतलब कुछ सुनने की ज़रूरत है आपको। जैसे अभी मौन रहना है, चुप रहना है और सिर्फ सुनना है आपको। कोई भी कुछ भी आपके लिए बोलता है, कुछ भी आपकी तरफ आ रहा है तो उसे सिर्फ रिसीव करो, एक्सेप्ट करो। जो भी चीज़ें आ रही है उसे एक्सेप्ट करना है आपको। किसी के लिए यूनिवर्स का अर्जेंट मैसेज है, ठीक है। Thank you universe, thank you so much. Universe क्या अर्जेंट मैसेज है मेरे सब्सक्राइबर्स के।
Thank you universe, thank you so much. किसी को, किसी के लिए मैसेज है कि फुल स्टॉप, ठीक है, जैसे कोई बहुत ज़्यादा इनफ हो रही है चीज़ें या बहुत ज़्यादा ज़रूरत से ज़्यादा, जैसे कहते हैं ना कि एक क्रॉस कर देना किसी चीज़ को, जैसे हम क्रॉस कर देते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर स्टॉप बोला जा रहा है कि स्टॉप, जैसे लिसन, ठीक है, तीन वर्ड मुझे सुनाई दे रहे हैं, चुप रहो, सुनो और रुक जाओ, ठीक है। तो ये तीन वर्ड मतलब सुनना है, चुप रहना है, ओके, और रुकना है। मतलब करंट सिचुएशन में यूनिवर्स आपको यहाँ पर ये मैसेज देना चाहिए कि जो भी करंट सिचुएशन है थोड़ा सा रुक जाओ, ठीक है, रुको, देखो क्या क्या आ रहा है हमारी तरफ, इस पे कैसे रिएक्ट करना है, कहाँ क्या करने की ज़रूरत है यहाँ पर, ठीक है। आपको इस सिचुएशन में यूनिवर्स आपको कुछ बताना चाहते तो सुनना है आपको बर्ड्स की आवाज़ें, यूनिवर्स के मैसेज को, उसे देखने की ज़रूरत है। आपको बहुत सारे जैसे कुछ ऐसी चीज़ें आपको सुनाई देंगी, यूनिवर्स आपको बताएँगे कि जहाँ पर आपको सुनने की सिर्फ ज़रूरत है। जैसे कहते हैं ना, अपने कान खुले रखना है, कहीं से कुछ ऐसी गाइडलाइंस आपको यूनिवर्स की तरफ से मिल सकती है जो आपको बहुत नॉलेज आपको मिल सकती है वहाँ से, ठीक है। तो यूनिवर्स अर्जेंट मैसेज क्या देना चाहते हैं? Thank you universe, thank you, thank you, thank you so much. हाँ, मुझे मैसेज आ रहे हैं, प्लीज़ मैं यहाँ पर देना ज़रूरी समझूंगी क्योंकि हो सकता है किसी की हेल्प पे हो यहाँ पर, किसी को ज़रूरत है यहाँ पर, ठीक है। तो अभी आपके लिए मैसेज किसी के लिए यहाँ पर है कि अभी रास्ते बड़े कठिन हैं आपके लिए, ठीक है। आपको ऐसा लग रहा है कि कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है, लेकिन बिलीव करो, फेथ करो, इस समय से भी आप निकल जाओगे। सिर्फ अपने ऊपर विश्वास करने की ज़रूरत है। मुझे वो विज़न में टेढ़े मेढ़े रास्ते नज़र आ रहे हैं, ठीक है, तो ये रास्ते आप ही के लिए हैं। Thank you universe, thank you so much, thank you universe, thank you, thank you so much. Okay okay, harmony. मैंने देखो फर्स्ट मैसेज आपके लिए यहाँ पर यही दिया था कि थोड़ा सा अपने आप को एक स्पेस क्रिएट करो, ठीक है, अपने आप को थोड़ा सा भीड़ से अलग हटाओ, ठीक है, थोड़ा सा जैसे कहते हैं ना अपने अंदर, अपनी अंदर की शांति को महसूस करो, उसको सुकून को महसूस करो। परमात्मा ने जैसे यूनिवर्स ने आपको जैसे कुछ ऐसा अनमोल गिफ्ट्स आपको दिया है जिसके साथ आपको थोड़ा सा समय बिताने की ज़रूरत है, ठीक है, जिसके साथ जैसे कहते हैं ना कि इंजॉय करने की ज़रूरत है। ये जैसे जैसे कि थ्री डी की ये मैं नहीं देख रही हूँ इसको। ये फाइव डी की जो ऊर्जा होती है ना, यूनिवर्स की blessings जो होती है, ये हर किसी पे देखो नहीं होती है। ये blessings जो होती है ना, ये ये अमृत जो जो अमृत बेला में उठते हैं, ठीक है। अमृत बेला समझते हो? थ्री थर्टी, साढ़े तीन बजे, साढ़े चार बजे का जो टाइम होता है, ये हमारी अमृत बेला होता है यहाँ पर। तो यूनिवर्स आपको जैसे कहते हैं ना कि उस टाइम पे पास्ट में शायद आपने कुछ किया है, नहीं है, तो ये होगा आपके लिए, किसी के लिए मैसेज है यहाँ पर। तो अमृत बेला, ठीक है, जो सुबह सुबह की जो अमृत बेला जो होती है, यूनिवर्स एक जैसे कहते हैं ना कि अपनी blessings को, एक blessings उस मतलब सभी की तरफ वो एक बारिश होती है, ठीक है। तो वो बारिश आपके ऊपर हो चुकी है, नहीं हुई है तो आपके ऊपर ज़रूर होगी यहाँ पर। तो यूनिवर्स की गाइडलाइंस आपके लिए यहाँ पर यही है कि आप अपने अंदर उस blessings को, उस प्यार को, उस हारमोनी को, उस पीस को, शांति को महसूस आपको करने की ज़रूरत है, ताकि जो भी आपके अंदर, जैसे कहते हैं ना कि अभी तक मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके अंदर एक आ, बहुत हलचल थी, बहुत जैसे बेचैनी, घबराहट, जैसे अशांति, ठीक है, एक जैसे कहते हैं ना कि अशांत, शोर, जैसे कहते हैं ना एक शोर, ओके, तो वो शोर को जैसे कहते हैं ना कि वो शोर कट हुआ है आपसे, ओके। अब सुनना क्या है, जो मुझे पहला ही वर्ड आ रहा था कानों में, मुझे सुनाई दे रहा था, सुनना। सुनना क्या है आपको? यूनिवर्स की दी हुई जो संकेत हैं, उनकी जो गाइडलाइंस हैं, उन्हें आपको सुनने की ज़रूरत है, ठीक है। वो सुनाई कैसे देंगी आपको? वो सुनाई देंगी कि जब आप अपने आप को एक जैसे कहते हैं ना, उस जो यूनिवर्स ने आपको दिया है उसके साथ थोड़ा सा टाइम स्पेंड करोगे, उसके साथ थोड़ा सा समय बिताओगे, जैसे कहते हैं ना इधर उधर भागना छोड़ दो। अब आप शांति कहाँ ढूंढ रहे हो? आप शांति कहाँ ढूंढ रहे हो? शांति तो अब आपके अंदर है, ऑलरेडी वो आ चुकी है। यूनिवर्स आपको गाइडलाइंस यहाँ पर ये देना चाहते हैं कि उसको अपने अंदर महसूस करो, उसके आप, आप महसूस करो, फील करो आप उसको। जब आप देखोगे कि हाँ चीज़ें जो मैं इधर उधर ढूंढ रहा हूँ, ठीक है, करंट सिचुएशन में आपकी गाइडलाइंस यही है कि सिर्फ आपको अपना एक अपने आप को साइड करना है सब तरफ से, अपने आप को जैसे अंदर से, अंदर से क्या चीज़ें आ रही हैं, यूनिवर्स आपको अंदर से ही मैसेज दे रहे हैं, उसे महसूस करो, उसे फील करो, जो भी आपको फील हो रहा है। और यकीनन मैं बिल्कुल गारंटी से कह सकती हूँ कि करंट सिचुएशन में जब भी आप अपने साथ बैठोगे तो बहुत एक अलग सी ऊर्जा को महसूस करोगे, आप कनेक्ट कर पाओगे, फील कर पाओगे आप।
ठीक है, हारमोनी, यूनिवर्स आपकी तरफ यहाँ पर जैसे उनकी blessings आ रही है आपकी तरफ, हारमोनी आ रही, खुशी आ रही, पीस आ रही है, अबंडेंस आ रही है यहाँ पर। क्योंकि वो जैसे कहते हैं ना कि परमात्मा यूनिवर्स ने अपना हाथ रख रखा है, वो जैसे आपको जैसे बहुत सारी चीज़ों से वो आपको ऊपर उठा कर लाया है, ठीक है, वो जैसे कुछ खोल रहा है आपका, आपके अंदर के वो दरवाजे खुल रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। मोमेंट टू मोमेंट यही कार्ड्स मुझे विजन में नज़र आया था, ठीक है। जैसे मैंने रास्ता जो बोला ना, आड़ा टेढ़ा रास्ता है आपका, चलना है। यूनिवर्स का आपके लिए गाइडलाइंस आ रही है आपकी करंट सिचुएशन में कि आपको थोड़ा सा मतलब आप ये मत समझो कि आप किसी चीज़ को कर नहीं सकते, ठीक है, या आप इसके लायक नहीं हो, या ये बहुत बहुत जैसे ये, ये जर्नी या ये रास्ता बड़ा कठिन है, आप जा नहीं सकते हो। लेकिन हाँ, जैसे कहते हैं ना कि थोड़ा सा अगर आपको ऐसा लगता है कि इस जर्नी में या करंट सिचुएशन में आपको जैसे कुछ निर्णय आप ले नहीं पा रहे हो, डिसीजन नहीं ले पा रहे हो, तो थोड़ा सा रुक जाओ, ठीक है। ये कार्ड आपका यही बता रहा है, मोमेंट टू मोमेंट, मतलब step by step, slow slow, होले होले, ठीक है। जब आप कहते हैं ना कि बड़ा संभल संभल कर ध्यान से आप काम करने लगते हैं तो यकीनन आप उस रास्ते को भी पूरा कर लेते हैं और अपनी मंजिल की तरफ आप जा पाते हैं। यूनिवर्स की यहाँ पर आपकी करंट सिचुएशन के लिए गाइडलाइंस है कि आप है ना धीरे धीरे बस संभल संभल कर चलो। आप जहाँ जाना चाहते हो, जो मंजिल आप पाना चाहते हो, यूनिवर्स ने जो आपके लिए निर्धारित कर रखा है, आप वहाँ तक पहुँचोगे ज़रूर, ठीक है। लेकिन करना क्या है, आपको थोड़ा संभलना है। सिचुएशन चाहे कैसी भी हो आपकी, पेशेंस रखते हुए, संभलते हुए, जैसे कहते हैं ना कि बैलेंस, हर चीज़ में बैलेंस बिठाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, ठीक है। जब ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि जहाँ पर हम जैसे जैसे हम आगे की तरफ बढ़ते हैं, जैसे जैसे हम ग्रोथ की तरफ बढ़ते हैं, आप विश्वास करोगे उतने ही हमारे जो ब्लॉकेज होते हैं ना, वो उतने ही हमें छोटे चले चले जाते हैं और वो उतनी ही स्पीड से हमारी तरफ आते हैं। क्यों? क्योंकि हम ग्रोथ की तरफ जा रहे हैं, तो हमारी तरफ आ क्या रहा है, ब्लॉकेज आ रहे हैं हमारी तरफ, ठीक है। तो ब्लॉकेज के लिए क्या करने की ज़रूरत है, उन बाधाओं से निकलने के, उन संकट परेशानी से निकलने के लिए क्या करने की ज़रूरत है, थोड़ा सा ध्यान से, बैलेंस से, पेशेंस के साथ धीरे धीरे उस परेशानी से आपको निकलने की ज़रूरत है, ठीक है। सिचुएशन ऐसी आएंगी कि आप डगमगा जाओगे, आपका मनोबल हिल जाएगा, आपका कॉन्फिडेंस हिल जाएगा, लेकिन वो नहीं करना है आपको। बैलेंस बिठा देना, थोड़ा सा रुक जाना है, थम जाओ और फिर निर्णय लो आप यहाँ पर, ठीक है, जब हम ऐसा करते हैं तो आप पता है आप कहाँ तक चले जाते हो आपको पता भी नहीं चलता है। जैसे अब किसी, किसी कोई परेशानी है, उस परेशानी को हम किस वे में ले रहे हैं, ठीक है, उसमें टेंशन में आ रहे हैं, कॉन्फिडेंस लूज कर रहे हैं या दुखी हो रहे हैं, तो ऑब्वियसली आप पीछे की तरफ चले जाओगे, आप हारमोनी की तरफ नहीं जाओगे, आप सफलता की तरफ नहीं जाओगे। किसी भी तरह से आप सोच सकते हो यहाँ पर, ठीक है। और जो हम जब हमारे पास परेशानी आती है, ऑब्वियसली वो ग्रोथ आ रही है, तो साथ में क्या लेकर आ रही है, ब्लॉकेज भी लेकर आ रही है, तो वहाँ पर हमें क्या बैलेंस बिठाना है। और जब हम जैसे कहते हैं ना कि संभल संभल कर चलते, बैलेंस बनाकर चलते हैं, हिम्मत के साथ चलते हैं, स्ट्रेंथ के साथ चलते हैं, तो हमें क्या मिलता है, हारमोनी मिलती है, वो पीस मिलते हैं, वो शांति हमें मिलती है, ठीक है। हम्म, let go. हम्म, blessings तो आपकी तरफ आ रही हैं, ठीक है। blessings क्या आ रही हैं यूनिवर्स की तरफ से कि जो अभी तक आप let go नहीं कर पा रहे थे, जो आपके जैसे कहते हैं ना कि आपकी सफलता में या आपकी सक्सेस में जो भी ब्लॉकेज आ रहे थे उसे शायद आप let go नहीं कर पा रहे थे, या वहाँ रुक गए थे, या डर गए थे, या अपने आप को संभाल नहीं पा रहे थे, ठीक है। तो अब आप let go करोगे। अब बड़े जैसे कहते हैं ना कि यूनिवर्स आपको यहाँ पर ये बताना चाहते हैं कि किसी भी चीज़ से जैसे कहते हैं ना let go कर देना, यानी कि उस सिचुएशन से निकल जाना, जाने देना, जो भी स्थिति आ रही है उससे निकलो अपने आप को। किसी चीज़ को जैसे कहते हैं ना कि छोड़ना, जाने देना, उसे छोड़ दो उसे। कुछ अटैचमेंट है शायद आपके अंदर, किसी, किसी जैसे कहते हैं ना कि कुछ चीज़ों को शायद आप छोड़ नहीं पा रहे हो, आपके अंदर ऐसे ब्लॉकेज थे, तो जैसे निकालना, उन सब चीज़ों को निकालना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पर let go करना है आपको यहाँ पर, ठीक है। जैसे ज-, जैसे जैसे आप चीज़ों को छोड़ते चले जाओगे, ठीक है, एक अटैचमेंट में यहाँ पर ज़्यादा देख रही हूँ किसी का, तो अटैचमेंट धीरे धीरे आपको जैसे छोड़ते चले जाओगे, वैसे वैसे आप आगे की तरफ यहाँ पर चलते चले जाओगे। कोई भी दिक्कत आ रही है, कोई भी परेशानी आ रही है आपकी करंट सिचुएशन में, तो यूनिवर्स आपको यहाँ पर ये गाइडलाइंस देना चाहते हैं, let go, जाने दो। चाहे वो आपकी तरफ blessings आ रही हैं, चाहे आपकी तरफ खुशी आ रही है, हर चीज़ को जैसे छोड़ना है आपको, कुछ भी जैसे कहते हैं ना अपने अंदर समा कर नहीं रखना है।
एक फिर से जैसे कहते हैं ना, जि-, जितना ज़्यादा आप परेशानी से let go करोगे, जितना ज़्यादा आप अपने ब्लॉकेज को रिलीज़ करोगे, आप देखोगे आपके अंदर एक फ्रेशनेस है, एक ताजगी है, एक नयापन है, ज़िंदगी को जीने का एक जोश है आपके अंदर। किसी भी चीज़ को जैसे कहते हैं ना कि बांध कर रखोगे ना आप, तो वहाँ पर खुद बंध जाओगे, और जितना जल्दी किसी चीज़ को छोड़ दोगे आप उतनी ही आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ोगे। ठीक है। Thank you universe, thank you so much. Okay, integration universe आपको यहाँ पर करंट सिचुएशन के लिए आपके लिए ये देना चाहते हैं, आपकी समस्या का जो भी, जो भी है उसके लिए समाधान यही है आपका कि आप है ना, जैसे जैसे आप मतलब एक स्टेप बाय स्टेप आप आगे की तरफ बढ़ोगे, बैलेंस कर लोगे सिचुएशन को, ठीक है, आप इतने स्ट्रांग बनोगे, इतने पावरफुल बनोगे, क्योंकि कभी-कभी चीज़ों को छोड़ देना हमारे लिए बहुत बेहतर होता है। ठीक है, वो जैसे कहते हैं ना कि हमारे दिल, दिमाग और मस्तिष्क को जैसे कहते हैं ना बांध कर रख देता है। बैलेंस होना यानी कि हमारा माइंड, बॉडी, सोल, इन तीनों का एक अलाइनमेंट में आना। ठीक है, एक जैसे जैसे हम आ, कोई भी जैसे करंट सिचुएशन में किसी भी प्रॉब्लम में हम फंसे हुए हैं, लेकिन वहाँ पर निर्णय किस उससे ले रहे हो आप, यहाँ पर जितना ज़्यादा आप बैलेंस में रह के निर्णय लोगे, डिसीजन लोगे, उतना ही आपके अंदर हारमोनी आएगी, पीस आएगी। यहाँ पर आप सब जानते हो, यूनिवर्स आपको बता रहे हैं कि आपको सब पता है। ठीक है, आप बहुत अच्छे से हर चीज़ को, यूनिवर्स आपको किसी के लिए यहाँ पर ये भी बताना चाहते हैं कि आपको है ना हर चीज़ में जैसे बहुत बेहतर तरीके से आप जान रहे हो, ठीक है, समझ रहे हो आप कि कैसे बैलेंस बिठाना है। करंट सिचुएशन आपको बहुत अंदर तक पीस दे रही है, शांति को आप महसूस करोगे, बैलेंस बिठाओगे आप। ठीक है, यिन यांग की ऊर्जा है ये, आपकी मस्कुलाइन, आपकी फेमिनाइन एनर्जी बहुत बैलेंस है। क्या blessings आ रही हैं आपकी तरफ? हारमोनी आ रहा है, इतना बैलेंस कर रहा है यूनिवर्स आपको ताकि आप चीज़ों को let go कर सको, और जहां अटके हुए हो, जहां फंसे हुए हो, वहां से आप स्लो स्लो धीरे धीरे आप निकल जाओ।
तब आप देखोगे कि आप अपनी लाइफ में कितना बैलेंस हो चुके हो, हर प्रॉब्लम को कैसे आप सॉल्व कर रहे हो, उसका समाधान खुद कैसे निकाल रहे हो, कैसे लेट गो कर रहे हो चीज़ों को, और कैसे बैलेंस के साथ आप आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ रहे हो। एंड द एंड आउटकम क्या मिल रहा है आपका? हार्मनी। ओके, एंड, uh, मैं यहाँ टेरो से देखूंगी अब यूनिवर्स आपकी तरफ क्या समस्याओं का समाधान। आपकी करंट सिचुएशन तो मैं यहाँ पर यही देख रही हूँ कि अब आप चीज़ों को लेट गो करना सीख चुके हो, आगे बढ़ना सीख चुके हो। एक करंट सिचुएशन में जैसे प्रॉब्लम कैसे फेस की जाती है, ठीक है, वहाँ पे कैसे रिएक्ट किया जाता है, तो उस चीज़ को आप समझ रहे हो, जान रहे हो। यस, बहुत स्ट्रांग हो आप। जैसे सिचुएशन आपके सामने कैसी भी आ जाए, उसको जैसे बहुत एक जैसे कहते हैं ना कि आप है ना मेंटली बहुत स्ट्रांग हो, वो आप एक जो आपकी वीकनेस थी ना, कहीं ना कहीं आपने लेट गो करी है। यूनिवर्स आपको यहाँ पर ये बताना चाहते हैं, नहीं करिए तो आपको करने की ज़रूरत है, क्योंकि वही आपके अंदर हार्मनी लेकर आएगा, वही आपको स्ट्रांग बनाएगा। जैसे जैसे आप स्थितियों से जैसे कहते हैं ना लड़ना सीख जाते हो, समय के साथ लड़ना सीख जाते हो, वही आपको स्ट्रांग बनाता है, वही आपको पावरफुल बनाता है। कि आप है ना जैसे कहते हैं ना कि कोई परेशानी आई है आपके सामने तो आप डट के खड़े रहोगे, आगे की तरफ बढ़ोगे, हार नहीं मानोगे आप किसी भी सिचुएशन में। चाहे आपको कोई हराना चाहेगा या आपको कोई तोड़ना चाहेगा, बिखेरना चाहेगा कि आप इस मैदान को छोड़कर चले जाओ, नेवर, वो कभी नहीं करोगे आप, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि आप बहुत स्ट्रांग हो और यही आपकी करंट सिचुएशन है, आपको ऐसा ही रहना है, बैलेंस हो आप, किसी भी सिचुएशन को बहुत इजीली आप हैंडल कर सकते हो, हार मानने वालों में से नहीं हो आप। कोई बल्कि आपको हराने आएगा, झुकाने आएगा, या कोई आपको तोड़ने आएगा, या कोई जैसे कहते हैं ना कि कोई आपको चैलेंज भी करेगा कि आप ऐसा नहीं कर सकते, वो भी करके दिखाओगे आप। जैसे कहते हैं ना कि लास्ट टाइम तक डटे रहना, खड़े रहना, अपने लिए लड़ना, ठीक है, ये यूनिवर्स आपको बताना चाहते हैं कि आप कौन हो। पहले आप अपने आप को जानो, अपने आप को समझो, तब आप देखो कि आप कितना आगे तक पहुंच सकते हो, कितना आगे तक जा सकते हो।
Thank you universe, thank you, thank you so much. The high priestess, yes, आप है ना जितने भी इस चैनल को अभी देख रहे हैं, यहाँ पर रीडिंग को देख रहे हैं, पहली बात तो ये बताऊँ कि आप सभी बहुत ब्लेस्ड हो। यूनिवर्स की डेफिनेटली आपको गाइडलाइंस बहुत मिलती है, बहुत ही मिलती है। इतना आपको मतलब यूनिवर्स आपको हेल्प करता है, गाइडलाइंस देता है, पीस की तरफ लेके जाता है, प्रॉब्लम से निकालने के लिए आपको सॉल्यूशन देता है, कहाँ फंसे हो उसे लेट गो करना आपको बताता है वो। क्यों? क्योंकि आप है ना एक जैसे कहते हैं ना कि आपको आपकी डेस्टिनी में कुछ ऐसा लिखा हुआ है कि आपको किसी भी सिचुएशन में फंसकर नहीं रहना है, आपको आगे की तरफ बढ़ना है। क्योंकि हर, हर जैसे समस्या का समाधान आपके खुद के अंदर है, आपकी सोल के पास है, आपके पास इतनी नॉलेज है, इतना ज्ञान है कि आप किसी भी समस्याओं का समाधान आप खुद निकाल सकते हो। सिर्फ करना क्या है, आपको अपने ऊपर बिलीव करना है, अपने ऊपर फेथ रखना है, विश्वास करना है। आपको कुदरत ने जो भी, जो भी आपको हिडन गिफ्ट्स दिए हैं, जैसे कहते हैं ना, उनके ऊपर बिलीव करो, उनके ऊपर विश्वास करो। यूनिवर्स के साथ आपका काफ़ी अच्छा खाना, खासा कनेक्शन मैं यहाँ पर देख रही हूँ। आपका जो मून साइन है ना, आपका सबकॉन्शियस माइंड आपकी बहुत हेल्प करता है। आपके सबकॉन्शियस माइंड आपको बहुत गाइडलाइंस देता है, वो बहुत जैसे कहते हैं ना एक्टिव है वो। और आप इसी तरह से ब्लेस्ड हो, क्योंकि बहुत इमोशनल हो, बहुत सेंसिटिव हो आप, बहुत स्पिरिचुअल हो, प्योर हो, इसलिए ब्लेस्ड भी हो। दूसरों के ऊपर जैसे कहते हैं ना कि दूसरों के ऊपर ज़्यादा विश्वास नहीं करना है, आपको खुद के जितना आप अपने खुद के ऊपर विश्वास करोगे ना, उतना ही आप देखोगे कि आप कैसी प्रॉब्लम को एक मतलब ऐसे फेस करते हुए आगे की तरफ बढ़ जाओगे। हर चैलेंज को आप एक्सेप्ट करना सीख जाओगे। बहुत गुणवान हो, बहुत गुण छुपे हुए आपके अंदर, यूनिवर्स आपको बताना चाहते हैं। जो भी यूनिवर्स किसी के लिए मैसेज है कि आपके अंदर जो भी है छुपा हुआ, उसे छुपा कर मत रखो।
ठीक है, छुपाओ मत। यूनिवर्स चाहते हैं कि अब जो भी है वो समय है आपका कि अब आप बैलेंस हो। आप जितना ज़्यादा आप अपने आप के ऊपर विश्वास करोगे उतनी ही ज़्यादा आप अपने, अपने अंदर हारमोनी देखोगे, पीस देखोगे, शांति को महसूस करोगे आप। Thank you, thank you universe, thank you so much. Blessings, eight of wands. आपकी करंट सिचुएशन में गाइडलाइंस आपके लिए यहाँ पर यही आ रही है कि जिस चीज़ को शायद आप बहुत, जैसे कहते हैं ना कि शायद कुछ प्रॉब्लम है, कठिनाइयाँ आ रही हैं आपको फेस करने में, या let go नहीं कर पा रहे हो आप यहाँ पर, तो बोला यही जा रहा है आपके लिए कि आपकी तरफ यूनिवर्स ऐसी ब्लेसिंग्स भेज रहा है, वो अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं, वो मौके आ रहे हैं, वो अवसर आ रहे हैं। ठीक है, किसी को जैसे कहते हैं ना कि किसी के अंदर आप बहुत सी में जैसे कहते हैं यहाँ पर सोल बहुत, अम, एक कोई बहुत जैसे कहते हैं ना कि परमात्मा में शायद लीन हो चुका है, परमात्मा में आप यूनिवर्स के साथ बहुत अच्छे से कनेक्शन है आपका, तो यूनिवर्स से आपने जो भी मांगा है, ठीक है, वो यूनिवर्स आपकी तरफ भेज रहे हैं, वो blessings आ रही हैं यूनिवर्स की तरफ से। जो भी आप हेल्प मांग रहे हो वो बराबर आपको गाइडलाइंस मिल रही हैं, blessings भी आ रही हैं। उससे जैसे कहते हैं ना कि उससे उस रास्ते से निकलने के दरवाजे भी आपकी तरफ खुल रहे हैं यहाँ पर, जो आपको ग्रोथ की तरफ लेकर जाएंगे, जो आपको आगे की तरफ लेकर जाएंगे। और एक नहीं, ये बहुत बहुत सारी blessings आपकी तरफ आ रही हैं, बहुत अपॉर्चुनिटीज़ आपकी तरफ आ रही हैं और बहुत स्पीड से आ रही हैं। ऐसा नहीं है कि स्लो आ रही हैं, बहुत स्पीड से आपकी तरफ यहाँ पर आ रही हैं। बस आपको करना क्या है कि मतलब let go करो, चीज़ों को let go करो, कमज़ोर अपने आप को नहीं होने देना। ठीक है, एक कम, एक टाइम था आपका, कमज़ोर थे अब जब आप, लेकिन फिर भी जैसे कहते हैं ना कि फिर भी इनर स्ट्रेंथ आपकी जैसे कहते हैं ना कि वो बरकरार थी आपके लिए। सारी चीज़ों को आपने जैसे कहते हैं ना कि हर समय जो आपको बहुत कोई चीज़ें ऐसी थी जो आपको बहुत उकसाती थी अंदर से, बहुत नेगेटिव करती थी या ऐसा फील कराती थी आपको कि आप कुछ नहीं कर सकते हो, आप आगे नहीं बढ़ सकते हो, लेकिन किया ना आपने। वो कैसे किया आपने? जितना इस प्रॉब्लम में फंसे, जितना इस सिचुएशन में फंसे, तभी धीरे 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 आपको अपने बारे में यहाँ पर पता चला है कि आप कौन हो यहाँ पर।
एक मन की शक्ति, मन की शक्ति कहते हैं ना कि बहुत बड़ी पावर होती है, बहुत बड़ी शक्ति होती है, वो है ये आपके पास, बहुत कुदरती तरीके से वो अलग ही लेवल पे है ये, ठीक है। यहाँ पर यूनिवर्स आपको क्या गाइडलाइंस देना चाहता है, यूनिवर्स आपको क्या गाइडलाइंस, करंट सिचुएशन की क्या blessings है। Blessings आपके लिए यहाँ पर यही आ रही हैं कि बहुत कुछ आपके अंदर छुपा हुआ है, उसका इस्तेमाल करो, let go करो, आगे बढ़ो, ठीक है। बैलेंस करना है आपको सिचुएशन को, क्योंकि आपको सब पता है, आपको सब पता है, इतना नॉलेज है, ज्ञान है आपके अंदर। आपकी डिवाइन फेमिनाइन एनर्जी और डिवाइन मस्कुलाइन एनर्जी बहुत बैलेंस है। फॉरगिवनेस जो मैं यहाँ पर बोल रही थी ना अभी आपके लिए, अटैचमेंट, हम्म, किसी ने आपको जैसे बहुत झुकाने की आपको कोशिश करी है, लेकिन आपने जैसे कहा है ना कि आपने कभी भी आपकी पास्ट में जो भी सिचुएशन जैसी भी रही है, आप पीछे नहीं हटे हो, डटकर जैसे आपने मुकाबला किया है। लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है ना आपके सबकॉन्शियस माइंड में अब जैसे कुछ चीज़ें ऐसी हो जाती हैं कि जिसे हमें निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। कहीं ना कहीं शायद आप अपने आप को अभी भी इतू सा कमज़ोर समझ रहे हो, तो कमज़ोर नहीं हो आप। कमज़ोर क्यों हो पता है आप? क्योंकि आप बहुत प्योर सोल हो, बहुत सेंसिटिव सोल हो आप। चीज़ों को बहुत जल्दी दिल से जोड़ते हो आप, हर चीज़ को पता है दिल से देखते हो आप, दिल से निर्णय लेते हो, दिल से हर काम को करते हो आप। इतनी प्योरिटी है आपके अंदर, इतनी सच्चाई है आपके अंदर। जब हम कहते हैं ना कि दिल से किसी से जुड़ते हैं और वहाँ से हमें जो जितना हमें आना चाहिए, जितना हमें प्रेम मिलना चाहिए, वो तो नहीं मिलता है, लेकिन बदले में कुछ और दिया जाता है। तो वहाँ पर क्या हो जाते हैं, कुछ घाव से हमें, अ, ऐसे घाव हो जाते हैं जो हमारे लिए उससे निकलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। विश्वास करो आप, बस विश्वास करना है आपको कि आप मतलब इतना अपने आप को बेचारा मत समझो, आप बेचारे नहीं हो। आप बहुत इंट्यूटिव, बहुत पावरफुल, बहुत प्योर सोल हो, बहुत सेंसिटिव सोल हो। बस आपकी प्रॉब्लम क्या है कि आप बहुत जल्दी हर्ट होते हो, बहुत जल्दी आपको रोना आता है, ठीक है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप कमज़ोर हो।
Let go आपको क्या करना है? जिसने भी आपके साथ गलत किया है, जिसने भी आपके साथ चीटिंग करी, आपको तोड़ने की कोशिश करी, उसे let go करने करो, उससे बाहर निकलो, ठीक है। तब आप देखोगे यूनिवर्स आपको बता रहे हैं कि फिर वहाँ पर आप अपने अंदर की हारमोनी को महसूस करोगे। Thank you universe, thank you so much. Universe क्या मैसेज है? रिजेक्शन, यस डेफिनेटली आपको रिजेक्शन तो मिला है। हम्म, तो यूनिवर्स आपकी कौन सी प्रॉब्लम का समाधान आपकी तरफ भेज रहे हैं यहाँ पर, कि कुछ चीज़ों को शायद आप let go नहीं कर पा रहे थे, रिजेक्शन मिला था आपको, बैलेंस नहीं कर पा रहे थे, तो वो उसके, उसके लिए आपकी तरफ बहुत सारी ऐसी blessings आ रही हैं जिससे आप अपने आप को बैलेंस कर पाओगे, ठीक है। एक रिजेक्शन किसी के लिए मुझे यहाँ पर ये भी लग रहा है कि आप अपनी Spiritual Journey में बहुत, जैसे कहते हैं ना कि बहुत, अ, कुछ करना चाहते हो, आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ना चाहते हो, अपने आप को स्ट्रॉन्ग पावरफुल बनाना चाहते हो, ठीक है, परमात्मा से यूनिवर्स से जोड़ना चाहते हो आप अपने आप को, लेकिन जब कहते हैं ना कि कुछ नेगेटिविटी हमें बार-बार जैसे ब्लॉक कर देती है, ठीक है, और उस नेगेटिविटी से हम घिर जाते हैं, तो उसके लिए भी आपकी तरफ blessings आ रही हैं शायद, जिसकी वजह से आप शायद आगे नहीं बढ़ पा रहे हो आप अपनी Spiritual Journey में, ठीक है। कुछ ब्लॉकेज जिसे आप रिलीज नहीं कर पा रहे हो, तो यूनिवर्स उस समस्या का, उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपकी तरफ भेज रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। कुछ हिडन था अभी तक आपसे, ये भी मैसेज मुझे मिल रहा है, कुछ हिडन था अभी तक आपकी, क्योंकि आप कोई कोई यहाँ पर Spiritual Journey पर भी है, ठीक है, तो ओबियसली यूनिवर्स को छुपा कर ज़रूर रखता है कि ये रिजेक्शन आपको क्यों मिला, क्यों आपके सामने सिचुएशन आई, तो वो जैसे कहते हैं ना कि कुछ सच्चाई भी आपको यूनिवर्स आपके बारे में बता कर सकते हैं, ठीक है। ये यहाँ पर करंट सिचुएशन के लिए यूनिवर्स क्या गाइडलाइंस देना चाहते हैं, यूनिवर्स कौन सी समस्या का समाधान करना है, universe thank you universe, thank you so much. Okay, इधर ऊपर, इधर ऊपर तो नहीं, मैं इतने सारे कार्ड्स नहीं लूँगी, बहुत मैसेजेस बहुत हो जाएँगे फिर। Thank you universe, thank you so much. क्या गाइडलाइंस है, क्या गाइडलाइंस Okay, sea turtle, yes. हम्म, जो भी आपका, जैसे कहते हैं ना कि आप, आप यहाँ पर क्या मैसेज मिल रहा है मुझे कि आपका जो सबकॉन्शियस माइंड है ना, आपकी मन की शक्ति, उससे आपको कनेक्ट होने की ज़रूरत है, ठीक है। और जो वो रास्ता दिखाती है उस पर आपको चलने की ज़रूरत है। मतलब खुद के ऊपर विश्वास करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। टर्टल क्या होता है? टर्टल बहुत स्लो प्रोसेस होता है, लेकिन एंड द एंड क्या होता है, सक्सेस मिलती है, सफलता मिलती है। तो आपका प्रोसेस भले ही स्लो क्यों ना हो, आप, आप अपनी Spiritual Journey में या आप अपनी ग्रोथ में या आप अपनी लव लाइफ में या आप अपनी पर्सनल लाइफ में चाहे कितने भी स्लो क्यों ना चल रहे हो, ठीक है, लेकिन ये जो ये स्लोपन कभी-कभी देखो क्या होता है ना कि कभी-कभी हम यूनिवर्स के हिसाब से हमें चलना पड़ता है। ऑब्वियसली Spiritual Journey तो यूनिवर्स के हिसाब से ही चलती है, जिसकी भी नेचुरल तरीके से अवेकनिंग होती है वो उसका रिमोट कंट्रोल तो यूनिवर्स के हाथ में ही होता है, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो ऑटोमेटिक स्लो प्रोसेस पे डाली जाती है। क्यों? क्योंकि वो जो समय आपको सिखाता है, स्थिति सिखाती है, वो आपको जानना समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। टर्टल ये जैसे कहते हैं ना कि अर्थ से कनेक्ट है ये, अर्थ की एनर्जी बड़ी स्लो होती है। तो कुछ भी जैसे कहाँ पर भी कुछ भी आपको सक्सेस लेनी है तो मतलब आप ये मत समझो कि बड़ी जल्दी हो जाएगा, बड़ी जल्दी आपको Spiritual Journey में या करियर में, अम, सक्सेस मिल जाएगी, लेकिन मिलेगी ज़रूर आपको, लेकिन उसका प्रोसेस क्या होगा वो ब-, बहुत डीप लेवल का होगा ये, ओके, बहुत ही deep. Thank you, thank you so much. Lion, honour, honour is all and celebrate its journey. या आपके लिए बोला जा रहा है, आपकी करंट सिचुएशन के लिए यही गाइडलाइंस दे रहा है आपका परमेश्वर कि आपको आपकी जर्नी में जितना भी आपने सफ़र करा है, जितनी भी आपने हार्डनेस देखी है, चीज़ों को let go करना कैसे करना है, let go कैसे अपने आप को बैलेंस करना है, ठीक है, ये कहीं ना कहीं आपको पता है, नहीं पता है तो आपको पता चलेगा, ठीक है। और यही जर्नी आपको बहुत सुकून देगी, आपको विश्वास देगी। और इस जर्नी पे आप देखोगे कि ये जर्नी आपकी खुद की है, इसके मालिक का आप खुद हो, ठीक है। और जहाँ पर आपको बहुत सुकून महसूस होएगा, जैसे कहते हैं ना कि हाँ मैं, मैं राजा हूँ, उस चीज़ को आप फील करोगे, महसूस करोगे।
आपको जैसे कहा जाता है ना कि जो जितनी बड़ी चीज़ होती है, ठीक है, जैसे हम कुछ बड़ा निर्धारित करते हैं, बड़ी पिक्चर देखते हैं, बड़ा ड्रीम्स देखते हैं, और उसके लिए हमें जैसे कहते हैं ना कि किसी एक प्रोसेस से गुजरना पड़ता है, किसी एक ऐसी जर्नी से गुजरना पड़ता है, ठीक है। तो वो जर्नी क्या होती है, जो जितनी बड़ी पिक्चर उस पर उतना ही स्ट्रगल, वो उसमें उतना ही समय लगेगा, उतना ही पेशेंस लगेगा, ठीक है। लेकिन लास्ट में होता क्या है, वहाँ पर हम सेलिब्रेट करते हैं, इंजॉय करते हैं। वो जर्नी हमारे लिए एक अलग ही अलग ही तरह से हमें देखने के लिए मिलती है। हाँ, उस काम में हमें सफलता मिलती है, हमें सुकून मिलता है, हमें शांति मिलती है। तो यूनिवर्स आपको यहाँ पर यही बताना चाहते हैं, इसमें बहुत आपका किसी को जैसे माफ़ करना था, आपने किया भी है, जिसने नहीं किया है प्लीज़ उनसे करो, ताकि आप अपने ऊपर विश्वास करो, आपके अंदर जो भी जो भी छुपा हुआ है वो यूनिवर्स खुल के बाहर लेकर आ सके आपके सामने, और आप अपनी जर्नी में जो भी आप कर रहे हो उसे इंजॉय कर सको। ओके, यूनिवर्स, हाँ, या विजडम, आपको बोला यही जा रहा है कि आपको हर तरफ का ज्ञान है, हर तरफ की नॉलेज है, और वो जैसे कहते हैं कि एंजल्स के थ्रू, यूनिवर्स के थ्रू वो आपके अंदर डाली गई है, ठीक है। जैसे भीतरी ज्ञान क्या होता है, ठीक है, जो कहीं से पढ़ा नहीं है, कहीं से मिला नहीं है, कहीं से सीखा नहीं है, जो कुदरती लेवल से हमें दिया जाता है, ठीक है, जिसे सोल, सोल जैसे खुद अर्जित करती है, बड़े सफ़र करती है, बड़ी उसको बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, बड़े अपने आप को जैसे कहते हैं ना कि चैलेंज पे चैलेंज लेने पड़ते हैं। आपकी लाइफ में आपने बहुत चैलेंज एक्सेप्ट करे हैं। तो यूनिवर्स आज आपको यहाँ पर यही बताना चाहते हैं कि अब आपके पास बहुत नॉलेज है, क्योंकि किसी के लिए मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि कोई यहाँ पर अर्थ, जैसे कहते हैं ना कि अर्थ एंजल है, उसको हर तरफ का जैसे ज्ञान है, क्योंकि आप ब्लेस्ड हो, स्पिरिचुअल हो आप, हम्म, बहुत आपके अंदर छुपे हुआ है चीज़ें, आपके अंदर इनर स्ट्रेंथ है, इनर विजडम है, इनर ज्ञान है, अंदरूनी जैसे कहते हैं ना आत्मा के पास, एक आत्मा के पास क्या क्या नहीं छुपा हुआ होता, तो वो है आपके पास।
Okay, giraffe, the bigger picture, my God, my God, क्या बोला मैंने अभी आपके लिए, क्या बोल रहे हैं यूनिवर्स मुझे प्लीज़ प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आपको ज़रूर बताना। इससे ज़्यादा यूनिवर्स आपको क्या प्रूफ दे सकता है, जो मैं पहले से पहले बोल रही हूँ चीज़ों को। बिगर पिक्चर, कुछ बड़ा सोचना, बड़ा करने से पहले बड़ा सोचेंगे तो उसमें मेहनत भी इतनी, पैशन भी इतना, स्ट्रेंथ भी इतनी ही लगती है हमें, ताकि हम जो भी चूज़ करा है हमने, ठीक है, वो आपको अलग ही लेवल पर लेकर जाए। आपके लिए बोला जा रहा है कुछ बड़ा सोचना है आपको। अगर आप डिसीजन नहीं ले पा रहे हो तो थोड़ा सा स्टॉप, जो मैं बोल रही थी ना यहाँ पर स्टॉप, मुझे वर्ड सुनाई दे रहा है, take a stop back and gather your thoughts and feelings, ठीक है, थोड़ा सा रुको, अपने दाएँ बाएँ देखो, ठीक है, और सोचो, थोड़ा सा फील करो, महसूस करो आपके अंदर क्या विचार आ रहे हैं, क्या आपका दिमाग किसी चीज़ को क्या बताना चाहता है। कुछ बड़ा सोचने के लिए आपको बोला जा रहा है। आपकी करंट सिचुएशन में यूनिवर्स आपको गाइडलाइंस देना चाहता है कि थोड़ा सा रुक जाओ बच्चे, थोड़ा सा थम जाओ, ठीक है, और कुछ बड़ा करना है, बड़ा सोचो आप, क्योंकि आपके लिए तो यूनिवर्स ने कुछ हिडन छुपा रखा है जो कि बहुत ही अलग लेवल पे है, जो कि आपके अंदर की वो अंदर की जैसे कहते हैं ना, आपके सोल के पास जो ज्ञान है उसे वो जैसे कहते हैं ना बाहर निकालना चाहता है। हम्म, जिराफ जिसे कहते हैं ना, ये इसकी ये नेक, गर्दन बड़ी लंबी होती है, ये बहुत जैसे कहते हैं ना कि दूर की देख सकता है ये, तो आप वही हो। आपकी जैसे कहते हैं ना कि आपकी, आ, आपकी जो सोच है ना, ठीक है, आपकी जो नज़रें और आपकी सोच, ये आपको बहुत सपोर्ट कर सकती है। इस पर ध्यान देने की ज़रूरत है आपको। दूर का देखो। Butterfly, take the leap of faith. My God, आज तो मुझे मज़ा आ गया। <laughs> यूनिवर्स आपकी करंट सिचुएशन के लिए क्या गाइडलाइंस आपको देना चाहते हैं, क्या blessings भेज रहे हैं आपकी तरफ, वो आपको बार बार यही बोल रहे हैं, बार बार आपको यहाँ पर ये बोल रहे हैं, अपने ऊपर विश्वास करो, नहीं चीज़ें समझ में आ रही थोड़ा रुक जाओ, अपने मन की शक्ति से जुड़ो, अपनी इंट्यूशन को फॉलो करो, अपनी अंतरात्मा से गाइडलाइंस लो, ठीक है, जो कि आपको हारमोनी दे रहा है। आपको कुछ बड़ा करना है, आप डर क्यों रहे हो उड़ने से, स्टेप लेने से? डरना बिल्कुल भी नहीं है आपको। जिस जर्नी पे बरी हो, जिस सिचुएशन में फंसे हुए हो आप, फेथ रखो, उड़ना है आपको। जितना ज़्यादा आप उड़ोगे, हल्का रखो आप अपने आप को, जितना आप लाइट फील करोगे आप अपने अंदर से, हारमोनी कुदरत ने आपको तो दे ही दिया है, है ना। कुदरत ने तो आपको वो हारमोनी दे दी, वो पीस दे दी, वो शांति दे दी है, इतना आपको हल्का कर दिया है क्योंकि आपको let go करावा दिया है, हर चीज़ को आपने let go किया है। बिलीव करो उसके ऊपर, फेथ करो आप उसके ऊपर, ठीक है। और देखो उस लाइट को महसूस करो, उस हल्केपन को महसूस करो, देखो कितनी ऊंचाइयों तक आप उड़ सकते हो, ठीक है। सिर्फ विश्वास करोगे तो ही आप, जिसे कहते हैं ना कि ऊंचाइयों को छू सकते हो। जैसे बटरफ्लाइज क्या होती है, ये न्यू बिगनिंग, अबंडेंस, ग्रोथ, ये blessings आपकी तरफ यहाँ पर भेज रही हैं। बटरफ्लाइज हमेशा एक न्यू बिगनिंग का एक जैसे मैसेज देती है हमें। एंजल्स आपके इर्द गिर्द हैं, यूनिवर्स उनके थ्रू कुछ एंड कुछ मैसेज आपके पास भेज रहे हैं। आपको बटरफ्लाइज बहुत नज़र आ रही होंगी, तो यूनिवर्स आपको मैसेज दे रहे हैं, विश्वास करो, आपको कुछ नया करना है, बेहतर करना है। क्या सोच विचार कर रहे हो जिसके ऊपर निर्णय नहीं ले पा रहे हो, जिसके ऊपर आप विश्वास नहीं कर पा रहे हो। आपकी जैसे कि न्यू बिगनिंग है यहाँ पर, हम्म, नए रास्ते खुल रहे हैं। और क्या बोलूँ मैं, यहाँ पर मैं एनर्जी डेक से देखती हूँ। Universe, universe, thank you universe. Current situation के लिए क्या गाइडलाइंस है यूनिवर्स, करंट सिचुएशन के लिए क्या गाइडलाइंस, करंट सिचुएशन के लिए क्या गाइडलाइंस है यूनिवर्स, करंट सिचुएशन के लिए। Thank you universe, thank you so much. Okay, third chakra archangel Chamuel, आपका सोलर प्लेक्सस चक्रा, ठीक है, जो कि हमारी क्रिएटिविटी का होता है, हमारी अवेयरनेस का होता है, हमारी ग्रोथ का होता है। ये येलो कलर का होता है, ठीक है, जिसमें कहते हैं ना कि ये आपको बड़ा ऐसा, जो कोई भी यहाँ पर Spiritual Journey में मेडिटेशन कर रहे हैं, अपने चक्रास पर काम कर रहे हैं, उनके लिए आप देखोगे कि वहाँ मूवमेंट हो रहा है, ठीक है। आपकी मतलब मुझे ऐसा लग रहा है कि आप अपनी आ, कुछ चीज़ें थम सी गई थी शायद आपकी, आपके अंदर की जो क्रिएटिविटी है, ठीक है, वो उसकी तरफ से blessings आ रही हैं आपके लिए। यूनिवर्स आर्केंजल चेमल आपकी बहुत हेल्प कर रहे हैं, ठीक है, ताकि आपको पता चल सके आर्केंजल चेमल आपके साथ हैं। पेशेंस, यस, जो कि मैंने स्टार्टिंग में ही बोला था आपके लिए, ठीक है। और जब मैं सुबह मॉर्निंग में मेडिटेशन कर रही थी तो वहाँ मुझे बहुत सारी वॉच नज़र आ रही थी। तो आपके लिए बोला जा रहा है पेशेंस रखना है आपको बच्चे, पेशेंस आ ही आपको आगे तक लेकर जाएगा। जितना ज़्यादा आप अपनी लाइफ में, अपनी सिचुएशन में, अपनी जर्नी में पेशेंस बना कर रखोगे ना, ये कहते हैं ना कि धैर्य, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। पेशेंस रखो, जो आप नहीं कर पा रहे हो वो करोगे ज़रूर आप। Door to romance, yes, universe आपकी तरफ ये blessings भेज रहे हैं। ये गेट जो मैं बोल रहा था ना, दरवाज़ा आपके लिए खुल रहा है। यस, आपकी तरफ बहुत सारी blessings आ रही है, खुशियाँ आ रही हैं यहाँ पर, जिसकी वजह से आप बहुत अलग लेवल की ऊर्जा को आप महसूस करोगे। यूनिवर्स आपकी तरफ बहुत बहुत, जैसे कहते हैं ना कि कुछ पन, आप आज़ाद हो रही हो किसी चीज़ से। हाँ, एक खुशी नहीं, मैं यहाँ पर बहुत सारी खुशियाँ आते हुए आपकी तरफ देख रही हूँ यहाँ पर। जैसे आप अभी तक शायद आपने अपने दिल के दरवाजे बंद कर रखे थे, लेकिन वो खोल रहे हो आप यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर किसी ने माफ़ भी करा है, ठीक है, तो वो खुल रहा है आपका, वो हार्ट चक्रा ओपन हो रहा है, जिसकी वजह से जैसे कहते हैं ना कि जब हम अपने दिल के दरवाजे को खोलते हैं तभी वो हमारी तरफ यूनिवर्स जो भेज रहा है उसे हम रिसीव करते हैं, ठीक है। Universe, thank you universe. Last card मैं ले रही हूँ यहाँ पर, क्या blessings है universe, thank you universe, thanks. Okay, fifth chakra archangel Gabriel, yes, ये जो मैं बोल रही हूँ यहाँ पर कोई Spiritual Journey में है तो आर्केंजल गैब्रियल आपके अपर चक्रास को काफ़ी बैलेंस कर रहे हैं। आर्केंजल चेमल, आर्केंजल गैब्रियल आपके साथ हैं, ठीक है, और बहुत चीज़ों की आपको गाइडलाइंस दे रहे हैं वो बराबर आपके, आप उनके जैसे कहते हैं ना, आप उनको आ, किसी भी रूप में, ठीक है, अपने इर्द गिर्द महसूस कर सकते हो। आपके अपर चक्रास जो कि आपका स्पेशली यहाँ पर मैं आपका थ्रोट चक्रा में देख रही हूँ, ठीक है, आर्केंजल चैमियल जैसे आपसे कुछ कहलवाना चाहते हैं और वो बहुत हेल्प कर रहे हैं आपकी, निरंतर आपके साथ हैं। तो ठीक है फ्रेंड्स, मैं इस रीडिंग को यहीं पे क्लोज करती हूँ। आई होप आपसे रेजोनेट हो। अगर होती है तो please like, comment, subscribe and thank you, thank you so much and bye. जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव।